लेडीज एंज जेंटलमेन दे शो श्टार्ट्स इन फ्री वान गो आई फ्रेंड्स गूद मार्निंग्स ऐसे आप लोग आई आप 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 सब ठीक होंगे आज हम लोग श्लींडर का सब्सक्राइब करा आए हैं और एक टॉपिक के इसे रिलेटेड बहुत सारी से कोशल्स पुछा जाते हैं हर एक बार एक्जाम में पुछा जाता है जिए कोशल्स को स्टार्ट करते हैं जो कोशल्स आपको दिया हुआ है तो टोटल सर्फेस ऑफ एरिया ऑफ ए सिलिंडर ऑफ ए रेडियस इस सेमें सेंटिमीटर आइंड और तो असे सेंटिमीटर असक्वार तक दिया हुआ है तो मुझे जिए जियाद करना है find the height and the volume of the cylinder का भूलुम जियाद करना है और साथ-साथ में इसका है वो भी जियाद करना है ठीक है सब्सक्राइब करना पड़ेगा कि आता है तो चलिए निकालते हैं टोटल सर्फेस ऑप एरिया तो टोटल सर्फेस ऑप एरिया का पिछले बैक वीडियो में हम लोग इसके बारे पूर अगर नहीं देखेंगे तो डिक्रिशन पर आपका लिक दिया जाएगा उसके आपनों देख लीएगँ चलिए टोटल सर्फेस ऑफ एरिया का फर्मूला होता है टी जिसका टू आएंसे जिसकल टू होता है तो यहां पर आ word यहां देना है कि तो पाइर एक अर्प्लस आर अलें टू हैं तो टू तो रहेगा ही ह।عة कमान्न क्या होता है बाइस बटन साथ होता है इंटू आर के बिलू तो यहाँ पर नहीं दिया हुआ है और है यहाँ पर 7 तो 7 दिखिए गया इंटू और कितना है 7 प्लस एच इसके बिलू तो यहाँ पर पतारीक है इसलिए इसको छोड़ दिये हैं चलिए आगे है और कि अब इसमें टोटल सैर्फेस ऑफ एरिया तो देखे टोल साइर्फेस ऑफ एरिया मुझे दिया हुआ कि दूना ऑर सुपसी तो यहाँ पर लिए दें आप सो असीच टिकें सेंटीमिटर तो संटीमिटर रहेगा चलिए आब इसको सब्स करते में तो आ जागा ही सेवन और 7 को क्या करें पहले काट दिजिए तो यह जागा इन्टू 22 इन्टू यह जागा सेविल प्लस एच देविल प्लस एज इसको ग्राकेट में रहा ने देजिए इसको दोनों को आड कर दिए तो आज आज आगा चुवाले दूने अठाज बाइस दुने चुवालीस को ठीक ह है तो यह डिवाइड चला जाता है नीचे तो लिखेंगे आठ सो असी डिवाइड किना जाएगा 44 इसका टू 7 प्लस एच तो इस से कटेगा तो आएगा यह दो बार में कटेगा तो आजागा 20 डैन आप उसके बार लिख सकते हैं क्या लिखेंगे कि 20 ब्राबर 7 प्लस एच तो इसलिए क्या लिखेंगे कि जो 7 है साथ इसके तरफ चला जाएगा तो आजागा क्या 20 माइनस 7 इसका टू क्या हो जाएगा एच हो जाएगा तब यहां लिख सकते हैं 20 भी जाएगा तो बचेगा 13 ब्राबर मतलब कहाँ गया क्या मतलब हुआ कि जो एच की आया मुझे जो हैट था है कितना आया थर्टिन सेंटिमीटर अब क्या करेंगे जो वॉलूम होता है ठीके टोटल शर्फेस अफ फेर यह निकल गिया अब मुझे निकालना है बहुलूम तो बहुलूम को जो फर्मूला होता है यह पाई आर अस्क्वारेट होता है ठीक है अब इसमें हम लोग बिठा देगे लिखेंगे वॉलूम आफ किसका सिलिंडर का हम लोग सिलिंडर का लिख रहे हैं सिलेंडर जिसका फर्मुला क्या होता है पाई या अस्क्वाइर होता है तो क्या लेखेंगे पाई कमान क्या होता है बाइस बाटे साथ होता है आरके बेलो निकल गिया है आरके बेलो दिया हुआ था मुझे कितना सेवन सेंटी मिटर लेखेंगे सेवन सेंटी मिटर इंटू स यागा तब बचेगा क्या तो 22 बचेगा साथ बचेगा और तेरह बचेगा तो निखेंगे 22 इंटू 7 इंटू 13 इस दोनों को गुना कर दिए तिक ना जागा या जागा साधने 14 साधने 14 एक 15 154 इंटू 13 बगर में गुना करते हैं एक 151 इंटू 13 इस दोनों को गुना करिए 12 25 इंटू 14 इंटू 4 इंटू 5 इंटू 1 या जागा 2 0 या जागा 0 या जागा 2 मतलब 2002 आएगा थीए 22uta या जागा सेंटीमीटर में था सेंटीमीटर में आगा तो यह लिखेंगे क्या सेंटीमेटर क्यूब क्यों यह बगण में लिखेगा sof hol आज़ते तो इसमें क्या कीए सब से पर लेना पड़ा किसका व्लूम वाफ टोटल सेर्फेस ऑफ एरिया का उसके बाद मुझे जब सब्सक्राइब निकल गया उसके बाद फिर क्या निकाले पाई यारा स्कुरा एच जो व्लूम आप सिलेंडर होता है उसका बिलू निकालने के बाद और इसका लाश्ट में जो विडियो को पुट कर देंगे कि लिए रहां तक इस वीडियो कैसा लगा आप लोग मुझे केमेंट बॉक्स पर बताईएगा और इसी जरह का नेक्स्ट वीडियो आपका आएगा पार्ट जिसमें और को सब्सक्राइब कर आएंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर